हेलो फ्रेंड्स, जो आपको मेरी टेबल के ऊपर जो पाउडर दिख रहे हैं, जिस प्रकार से ये Rumicare Powder है जो एमएसडी का आता है, इसी तरह से जो एक Rumen-FS Powder आता है जो कि एलएमबी का आता है, इस दोनों पाउडरों के बारे में, क्योंकि मेरे पास इस प्रकार के कॉल आ रहे थे और कमेंट्स भी आ रहे थे कि सर जो रूमीकेयर और Rumen-FS Powder है वह दोनों सेम है क्या, दोनों का काम एक ही है क्या। तो आज की वीडियो के अंतर्गत मैं बताऊंगा कि दोनों का काम अलग अलग भी है और कई रोगों के अंतर्गत इनका सेम भी है। कई रोगों के अंतर्गत जो रूमीकेयर का अच्छा रिजल्ट मिलता है वहाँ पर आपको Rumen-FS का नहीं मिलता है, Rumen-FS का मिलता है वहाँ पर रूमीकेयर का नहीं मिलता है। तो कौन से रोगों के अंतर्गत किस पाउडर का अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा, ताकि जितने भी जो पशुपालक इस वीडियो को देख रहे हैं उन्हें अच्छी तरह से समझ में आ जाए कि ये दोनों पाउडर हम हमारे पशुओं को किस तरह के रोग होने पर दे सकते हैं। वीडियो के अंदर का डिटेल से बताऊंगा तो वीडियो लंबी भी होगी, तो वीडियो को आप स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। वीडियो पूरी देखेंगे आज आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। देखो सबसे पहले आपको मैं बताता हूँ Rumicare Powder के बारे में। देखो जो Rumicare Powder आता है जिसके अंतर्गत जो साल्ट आते हैं वो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहे होंगे। कैल्शियम प्रोपिनेट है, मिथाइनिन है, जो अदर जो cobalt, glucose, vitamin B six and dextrose. ये क्या करता है कि ये जो पाउडर है, ये पाउडर यदि आप अपने पशुओं में क्या करता है कि जब यदि आपके पशुओं में इस तरह की जो मैं बता रहा हूँ, इस तरह के यदि रोग यदि आपके पशु में हो जाए, जिस प्रकार से यदि आपके पशु में आफरा आता है, Bloat की शिकायत है, तो आफरे के अंतर्गत इस पाउडर का बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। यदि जिन पशुओं के आफरे की ज़्यादा शिकायत रहती है तो उन पशुओं को भी आप रूमीकेयर जो पाउडर आता है, ये पाउडर आप उन पशुओं को दे सकते हैं। बीच बीच में भी आप उन पशुओं को दे सकते हैं ताकि उन पशुओं में आफरे की शिकायत देखने को न मिले, उसके अंतर्गत अच्छा रिजल्ट है। ये और यदि आपके पशु में डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित कई प्रकार के रोग हैं, उनके बचाव के लिए भी इस पाउडर का प्रयोग, रूमीकेयर का प्रयोग किया जाता है। यदि आपका पशु खाना कम करता है, जुगाली कम कर रहा है, तो उसकी भूख बढ़ाने के लिए आप इस Rumicare Powder का प्रयोग आप अपने पशुओं में करवा सकते हैं। इसी तरह से यदि आपके पशु में rumen में अचानक यदि सडन यदि चेंज हो गया है, यदि आप अपने पशु को जिस प्रकार से अलग जो दाना मिश्रण यदि आप अपने पशु को अचानक चेंज कर देते हैं, जिस प्रकार से यदि आप कहीं से पशु खरीद करके लाते हैं और वहाँ पर यदि आप अपने पशुओं का जो दाना मिश्रण है वो चेंज कर देते हैं, तो अचानक चेंज करते हैं, तो उस स्थिति के दौरान भी आप जो ये Rumicare Powder है वह आप अपने पशु को दे सकते हैं, उनमें भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो ये पाउडर आप अपने पशुओं को दें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। एक और बताना चाहता हूँ कि जब भी यदि आपके पशु में जिस प्रकार से आपके पशु में आफरे की शिकायत आ गई है, या आपका पशु जिस प्रकार से खाना पीना कम करता है, जुगाली कम करता है, या आहार चेंज करते हैं, डाइट चेंज करते हैं, तो उस स्थिति के दौरान जितने भी जो ऑल एनिमल्स हैं उन सभी पशुओं को आप Rumicare Powder दें, बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। यदि आपके पशु में जिस प्रकार से एसिडोसिस डिजीज़ हो गई है, या यदि आपके पशु की जो rumen की पीएच है वो गड़बड़ा गई है, तो उसके अंतर्गत आपको इतना अच्छा रिजल्ट आपको रूमी केयर का नहीं मिलेगा जितना अच्छा रिजल्ट आपको Rumen-FS Powder का मिलेगा। देखो Rumen-FS Powder का भी बहुत ही अच्छा रिजल्ट है जो कि एक एलएमबी का आता है, और दोनों पाउडरों के बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल सी वीडियो बनी हुई है, यदि आपको अलग देखनी है तो। ये पाउडर जो आपको स्क्रीन के ऊपर इसके अंदर साल्ट दिख रहे हैं, vitamin and minerals and yeast probiotic and rumen stable multi enzyme supplements जो ये पाउडर होता है, इस पाउडर का बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। यदि आपके पशु में रूमन की पीएच गड़बड़ा गई है, गड़बड़ाने का मतलब है कि यदि आपका पशु एसिडोसिस, यदि रूमन की पीएच डाउन हो गई है, आपके पशु में पेट के अंतर्गत गैस की बजाय यदि पानी सा भर गया है, देखा होगा कि, तो उस स्थिति के दौरान आप ये पाउडर दे सकते हैं। यदि आपके पशुओं के अंतर्गत जब रूमन के अंतर्गत जब गैस भर जाती है, हवा भर जाती है, तो Rumicare Powder का अच्छा रिजल्ट है। जब यदि आपके पशु में पेट के अंतर्गत यदि पानी सा भर जाता है, यदि पीएच उसकी डाउन हो जाती है, तो Rumen-FS Powder का अच्छा रिजल्ट है। इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है और रिजल्ट भी आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। इसी तरह से Rumen-FS Powder को भी आप जितने भी जो एनिमल्स हैं, गाय भैंस भेड़ बकरी हैं, इन सभी को दिला सकते हैं। यदि रूमन से संबंधित कोई भी दिक्कत यदि आपके पास, यदि आपके पशु में हो गई है तो कोई भी दिक्कत हो तो दे सकते हैं। लेकिन यदि आपके पशु में जो रूमन से संबंधित यदि कोई डिजीज यदि आपके पशु में बन गई है, एसिडोसिस, एल्कोलोसिस, या लंबे समय से यदि आपका पशु बीमार है, कई दिनों से यदि आपका पशु बीमार चल रहा है, तो उस स्थिति के दौरान आप Rumen-FS Powder उस पशु को दें। रूमी केयर से अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। एक्यूट स्टेज में यदि आपका पशु बीमार हुआ है, तुरंत स्थिति के अंतर्गत आपके पशु ने खाना पीना कम कर दिया, छोड़ दिया है, तो रूमी केयर का अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। यदि सपोज करो दोनों प्रकार तरह के केस हैं, यदि आपके पास कोई सा भी पाउडर उपलब्ध है तो दोनों में से कोई सा भी एक पाउडर आप अपने पशुओं को इमरजेंसी के तौर पर, यानी पेट से संबंधित किसी भी तरह की बीमारी है तो उनमें दोनों में से कोई सा भी एक पाउडर आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। रही बात डोज की, तो डोज बताना चाहता हूँ। जिस प्रकार से Rumicare Powder आता है, ये जो बड़े पशु हैं जिनके अंतर्गत जिनका बॉडी वेट 400 से 500 केजी तक है गाय भैंस का, तो इन्हें आप 125 ग्राम का जो एक पाउच आता है, ये 125 ग्राम का पाउच एक साथ आधा सा एक लीटर पानी के अंतर्गत घोल करके आप अपने पशुओं को डायरेक्ट ओरली दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। यदि आपके पशु जो मीडियम साइज़ के हैं पशु हैं, तो इन्हें हाफ जो पैंसठ से सत्तर ग्राम तक आप इसको प्रयोग अपने पशु में कर सकते हैं। रही बात एक बार देने के बाद में आप 10 से 12 घंटे बाद में एक डोज इसकी और रिपीट आप अपने पशु में कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलेगा। इसी तरह से भेड़ बकरियों के अंतर्गत भी आप इसे 32 से 40 ग्राम के दौर पर पानी में घोल करके आप इसे अपने भेड़ बकरियों में भी दे सकते हैं, उसमें भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लगातार आप अपने पशुओं को सुबह शाम लगातार तीन दिन यदि आप अपने पशुओं को देंगे, रूमन से संबंधित किसी भी तरह की दिक्कत है और Rumicare Powder का जो रिजल्ट है या जो अदर बीमारी है, जो आपको Rumen-FS Powder है उससे ज़्यादा बीमारियों में रिजल्ट आपको अच्छा देखने को मिलता है। एक और बताना चाहता हूँ, रूमन से संबंधित हैं तो खाना पीना गड़बड़ा गया, पेट बंद की शिकायत हो गई, गोबर पूरा प्रॉपर नहीं कर रहा है, तो उस स्थिति के दौरान रूमीकेयर का अच्छा रिजल्ट आपके पशु में देखने को मिलता है। तो कहने का मतलब देखो ये है कि यदि आप रूमीकेयर भी यदि आप अपने पशुओं को देंगे तो अच्छा है। इसी प्रकार Rumen-FS Powder की भी डोज जो बड़े पशु हैं उनके अंदर सौ ग्राम, उसी तरह से आधा से एक लीटर पानी में घोल करके आप अपने पशुओं को दे सकते हैं। छोटे पशु हैं उन्हें आप हाफ दे सकते हैं पचास ग्राम, और जो भेड़ बकरियां हैं उन्हें बीस से तीस ग्राम आप उसे पानी में घोल करके आप उसको दे सकते हैं। वही बारह बारह घंटे के अंतराल में लगातार दो से तीन दिन या तीन से चार दिन आप अपने पशु में प्रयोग करवा सकते हैं। रही बात जो Rumen-FS जो पाउडर आता है सौ ग्राम की, इसकी जो एमआरपी आपको स्क्रीन पर दिख रही है। इसी तरह से Rumen Care Powder आता है वो एक सौ पच्चीस ग्राम में आता है, जिसकी एमआरपी आपको स्क्रीन पर दिख रही है। अब कहेंगे इन दोनों में से बेटर कौन है? देखो दोनों ही पाउडर अपनी अपनी जगह दोनों ही बेटर हैं, दोनों ही अच्छे पाउडर हैं, दोनों का ही बहुत ही अच्छा रिजल्ट पशु में देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि दोनों का रिजल्ट नहीं मिलता, बट अच्छा मिलता है। यदि बेटर रिजल्ट यदि आपको पशुओं से किसी भी तरह की डाइजेस्टिव से संबंधित कोई भी दिक्कत है तो आप Rumicare Powder जो आता है इसका अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। यदि आपके पशु में रूमन की पीएच से संबंधित यदि कोई प्रकार की बीमारी है, एसिडोसिस या अदर डिजीज यदि आपके पशु में हो गई है, तो उसमें आप Rumen-FS Powder का अच्छा रिजल्ट है। रही बात दोनों पाउडर आप यदि प्रेग्नेंट पशु है उनको भी दे सकते हैं, नॉन प्रेग्नेंट है उनको भी आप दिला सकते हैं। यदि आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें, मेरी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और जितने वेटरनरी असिस्टेंट हैं उनके साथ इस वीडियो को जितना उसके शेयर करें। और इस चैनल को यदि आपने अभी सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।